तो पहले मैं बोल लेता हूं पहले हैं और जैसा की आपको मालूम हो चुका होगा कि अलमुडा विदानसवा से संबंद लोगों से हम बात कर रहे हैं चुनाओं को लेकर बात कर रहे हैं इस संबंद में हमारे हमें में एक बुजुर्ग दिखें हम रोट से जब आ रहे थे तो वह बीजेपी का गमचा ओड़े थे तो जाहिर सी बात है बीजेपी के उस मर्थक होंगे क्या नाम है आपका मेरा नायक जीवन सिंग आप आर्फी में हूं अपना काम देखो धाम देखो बीजेपी आई हुए कां करें काम हो रहा है आप बताओ आपका नाम क्या है मेरा नाम प्रकाचन बड़ अच्या है इस बार रुजहान काम हम अलबुड़ा में हुआ है नहीं हुआ है या चेंज कर रहा है आदमी क्या चीज़ें काम नहीं हुआ कर रहे हैं बीजेपी नहीं इस बार पांस साल बीजेपी यहां थी तो काम नहीं हुआ कह रहे हैं कोई अपना पेड मत भरो तुम भी खाओ हम भी खाएं भगमान भी खाएं आज बोदी जी ने क्या नहीं किया किया सबकुछ किया यहां उन्होंने एक हिया वह शादू है वह पुजा कर रही हो इंडिया को आगे ले जा रही है आपका घर कहां बढ़ता है अश्या दुगाल खोला अहां पानी बिजली सब कुछ है अज़ा कुछ वह को ने जा है उनको कुछ चही है नहीं और यहां प्रवालों के वक्टा हैं पक्का सर बेटा मेरी 63 साल उमर है मेरे जमाई पोस्ट ऑपिस में तु बाला किसमान है मेरी को चैसे दो रोटी मिलेगा आपका नाम क्या है कहा के रहने वाले हो जीवन सिंग आपका नाम है यहां का निवास्ची हूँ वेश्चे जहां से इस बार कुजवाल भी हार जाएगा कुजवाल ने अपनी गण जिता रखिये वहां से महुन सिंग बोला मैं उखारता हूँ अशा नसर एक बार सरकार विज़ी पी की लाओ या कि रहने वाले आप नहीं को हाँ से मेरा जिजा जी है महुन सिंग महरा महरा में उनका शाला हूँ ठीक है ठीक है आपका नाम क्या है और दो कोई काम निए हालने हमारे गाव में तो कोई काम निए हुआ आपका हमारे गाव में थाटिक गाव कि प्षज़ंगा करने पर उन पर हुष कोई मना वहां मैं तर्फ नों के अपसा मनें खाट्रह पीका वाला मंदिसाय जड़ीगा मंदेर उसमें उप्ष ही आप में आगें कुछ निया जोड़ वोट मांगने हैं अभी कोई नहीं आया है अच्छा गाउं में वोट मांगने भी नहीं आता है तो चुनाओं के बाद क्या आएगा यह हमारी असलियत है यह हमारे पहाड की असलियत है यह हमारे उत्राखंड की असलियत है मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि आने वाले समय पे जब आप वोट डालने जाएंगे 14 फरवरी को तो अपने लिए एक ऐसे कैंडिडेट को चुने जो की आपकी जो है मदद करें जो आपके शेत्र के विक विदा उठाएंगे यही आशा यही उमीद है यह अलमुडा विदान्जभा है और आप पकडंडी देख रहे हैं बहुत बहुत शुक्रिया आप सबी लोगों का हमारे साथ जुड़ने के लिए पहाडों की उचाईयों में बसा चुनेंदा गेहु से बना सच्छता और शुद्धता की बहचान पेड़ी दर पेड़ी चले आए पारम पर एक चक्की से पिसा हमारे श्रम का फ़ल है आपके परिवार का भोग नर्मदा भोग स्वाद वही जो अपनों को करीब लाग